नमस्कार, मैं Kajal Bhivgade from MNS news live. Police द्वारा इ-रिक्क्षा चालक की पिटाई का वायरल हुआ वीडियो। वीडियो को झूठा साबित करने में लगी है वाराणसी पुलिस। वाराणसी थाने के दशाश्वमेध क्षेत्र के कोईदी चौकी में उस समय हड़कंप मच गया जब एक दरोगा और दो पुलिस सिपाही ने मिलकर एक इ-रिक्क्षा चालक की बेरहमी से पिटाई की। पिटाई के बाद वीडियो हुआ वायरल। वीडियो का सच जब सामने आया तो बौखलाई बनारस पुलिस ने अब अपने धनिष्ठ कर्मचारियों को बचाने की कोशिश कर रही है। जुगत प्राप्त जानकारी के अनुसार क्षेत्रीय पार्षद मनोज सिंह सहित थाने के मुखिया का पुलिस ले रही बयान और इस बयान को आला अधिकारियों के दिग्भ्रमित करने का हो रहा है कुचक्र प्रयास। जहां एक तरफ प्रदेश की पुलिस मित्र पुलिस है, लेकिन उन्हीं के आदेश की उड़ रही धज्जियां। जबकि कल ही बनारस में सूबे के मुख्यमंत्री ने किए समीक्षा बैठक। आखिर गरीब रिक्शा चालक की खुलेआम रोड पर मारपीट करना कहाँ तक जायज है? क्या यह मानव अधिकारों का खुला उल्लंघन नहीं है, जिससे ऊपर मानव अधिकारियों को बचाने का कार्य कर रहे हैं? तो आज इसलिए जनता थाने में जाने से डरती है। इस बात से तुलसीदास जी का एक वाक्य याद आ रहा है कि समरथ को नहीं दोष गोसाई। इस मामले में थाना दशाश्वमेध थाना प्रभारी से फोन करके जानकारी लेने की लगातार कोशिश की जा रही है, लेकिन वो फोन उठाने को तैयार ही नहीं है और वही दशाश्वमेध थाने की क्षेत्र अधिकारियों की जांच कर रही है। नगर पुलिस अधीक्षक दिनेश कुमार सिंह ने बताया कि दो घंटे में जांच पूरी करके भगवत कराया जाएगा। मामला अप्रैल का बताया जा रहा है। इससे पहले भी यह वीडियो वायरल हुआ था, लेकिन थाना प्रभारी सिद्धार्थ मिश्रा द्वारा पिटाई करने वाले दरोगा और सिपाही को बचाकर रिपोर्टर लगाया था, लेकिन वह रिपोर्टर पर कुछ कार्रवाई नहीं की गई। इससे साफ जाहिर होता है कि थाने की पुलिस उसे बचाने में लगी है और साथ ही साथ अधिकारियों को गुमराह करने में लगी है। MNS NEWS LIVE की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi ऐप download करें और इस channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।